हेलो फ्रेंड्स आप सब का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल फामा एमसीक्यू में तो इस वीडियो में मैं लेक्क है हूँ आपके लिए 50 important questions जो ही माचल का ड्रग इंस्पेक्टर का exam होना है चार जुलाई को उसके लिए जो है ये questions काफी important है ठीक है तो start करते ह में हम वीडियो को ज्यादा देर नहीं करेंगे question देखिए question number one से देखिए question है maximum absorption is shifted to longer wavelength तो options देखिए bethochromic shift hyperchromic shift hipsochromic shift या hypochromic shift ठीक है तो जो maximum absorption जब longer wavelength की तरफ shift होता उसको bethochromic shift बोलते हैं option a right हो जाएगा ठीक है यह जो question है हम इसमें discuss करेंगे different different drug inspector के exams में ही questions है तो यह काफी important बन जाते हैं तो आपके इन में से question repeat होने की possibility बहुत जादा है तो इसलिए जाने से पहले आप इस वीडियो को जरूर देख के जाएगा next question number two have following test are used for evaluation of parenterals accept the options देखे इसलिटी टेस्ट पाइरोजन टेस्ट यह क्लारीटी टेस्ट तो जो पाइरोजन के लिए यह फ्राइबिलिटी टेस्ट नहीं आता ओप्शन भी राइट हो जगा बाकी के सब होते हैं पाइरोजन जो यह परेंट्रल्स सोरी परेंट्रल्स के लिए बाकी टेस्ट होते हैं बट फाराइबिलिटी टेस्ट नहीं आता ओके question number three देखे which of the following influence the drug distribution in the body options a protein binding capacity of the drug weight of the individual first pass metabolism of the drug a solubility of the drug तो यह हो जेगा protein binding capacity of the drug option a right हो जेगा question number four देखे कि the type of immunity produced by administration of tetanus antitoxin is options are naturally acquired active immunity artificially produced passive immunity artificially stimulated active immunity या naturally acquired passive immunity तो इसका answer हमारा option भी हो जाएगा आपको लिंक मिल जाएगा तो जाके आप वह वीडियो देख सकते हैं नेक्स है क्वेशन नंबर फाइफ है इसकी जब होती है तो जो इसका और्गिनिजम होता है उसको किल करने के लिए क्यमिकल कौन सा यूज़ करेंगे क्वेशन नंबर शीक्स है मोडिफाइड बैक्टिरिल एक्जो टोक्सिन्स तो रिदूस और देस्ट्रोल दा टोक्सिसिटी विदाउट चेंजिंग इम्मुन लॉजिकल प्रोपर्टी और कॉल्ड ओप्शन सा टोक्सिन्स सीरम्स टोक्सोइड या अंटि टोक्सिन तो यह ट भींद्रड फाइन अप्टू रुपीश थाउजें या इंप्रीजन मेंट अप्टू सिख्समांट तो बी ओजगा फाइन अप्टू रुपीश फाइफ हंड्रड नेक्स के ब्सक्रीन नमबर एट हैं कॉरी अध्यक्सिक्रीग इसे इन इंटरमेडियेट इन विच्ए यह हिस्टेडी नहीं है नेक्स अट उप्शन है आल ट्रिप्टोफन दोनों ही यह अरोमेटिक क्षिन प्रोलाइन टो हमारा ऊप्शन सी राइट होगा विए विश्ट फॉलिंग में तर्माइट नाइट्रोजन नाइट्रोजन के लिए कौन सा मेथर्ड होता है से राष्ट मेहःस्ट अंब्तर्स नंबर 10 एको सब्सक्राइब मोलीकुल अफ्रोला क्या होता है यह आपको सामने हैं TV अए हो जागह C esti 27 each 46 optimistic nessa भी गांश क्वेस्थ 11 इट जनby अलकाइल इधर पहलता है आयएट उस नहरे है टो टो को सॉती। साहरो है हैं पैरश्टिंसम्यध मिस्यून सब्सक्राइं पहला सुछ है तो यह option D हो जगा थायो पैंटल जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा इसमें नेक्स्ट है question number 13 है starting material for synthesis of protein hydrochloride is तो प्रोकेन जो है hydrochloride की synthesis के लिए starting material पूछे option से है पैरा acid amino benzoic acid, पैरा acetyl benzoic acid, पैरा amino benzoic acid या है पैरा नाइट्रो benzoic acid, तो यह हो जगा पैरा amino benzoic acid option C right हो जगा question number 14 है loading dose of a drug is usually based होंदा, तो loading dose जो होता है किस पे based होता है options are percentage of drug bound to plasma protein, apparent volume of distribution and desired drug concentration in plasma total body clearance of the drug, fraction of drug excreted unchanged in urine, तो option B हो जगा यह question बहुत बहुत बार repeat हो है, जी पैट में देख लीजिए आप ड्रग इंस्पेक्टर में देख लीजिए ठीक है बहुत बार drug inspector में repeat हो है हिमाचल के में drug inspector में भी आया हो है और भी अधर state के में भी आयो कुछिन बहुत बार repeat हो है, ठीक है तो यह फिनास्टिराइड क्या है, फाइफ अलफा रिडक्टेज इनिविटर होता है, ओप्शन C हो जेगा, ऐसे भी question आ सकता है, फाइफ अलफा रिडक्टेज इनिविटर कौन सा है, तो आपको याद रखना है, फिनास्टिराइड होता है, question number 16 है, dash is prepared by dehydration of molecule of paramino benzoic acid and 2 hydroxy triethylamine, which on treatment with HCL, ठीक है, तो यह जो है reaction, तो किसके लिए होती है, option देखिए, cyclomethycane, prokane, tetrakane या u-cane, तो यह prokane के लिए होता है, तो अभी हमने देखा था, परaminobenzoyic acid, prokane के लिए होता है, तो हमारा option B right हो जाएगा, question number 17, question है, in UV, spectroscopy, sample cells, जो होती है, किसकी बनी होती है, ठीक है, तो आपको यह बताना है, UV में जो sample cells, किसकी बनी होती है, options देख लिए, metal है, polystyrene है, stale steel है, quartz, तो quartz की बनी होती है, option D हमारा right हो जाएगा, देखिए, analytical chemistry, जो है, उसके लिए भी मैंने video upload किया हुआ है, ठीक है, आपको आई बटन में उसका link मिल जाएगा, आप वीडियो देख लेना, next है, question number 18, commonly used source of light in UV, spectro, photometer, is options है, hydrogen discharge lamp, tungsten lamp, mercury arc, या deuterium lamp, तो इसमें यह हो जाएगा, deuterium lamp, option D हो जाएगा, next which is the most common mobile phase for gas chromatography, options है, oxygen, carbon dioxide, ethane, या आरगन, तो option D हो जाएगा, इसका आरगन आपका right हो जा 20 है, dopamine receptor agonist, is options है, ropirinol, toll capon, silagilin, या amandadine, तो यह ropirinol है, dopamine अरगनिस्ट में, जो होते हैं, dopamine receptor agonist, ropirinol आजाएगा, next देखे, question number 21 है, carbamazole is, options है, an anti-thyroid drug, an anti-epileptic drug, an anti-hypertensive drug, या coagulant, तो carbamazole जो है, या anti-thyroid drug है, ठीक है, तो इसका भी question कई बार repeat होता है, आपको पता है, drug inspector में, पूछते ही, पूछते हैं, तो schedule जो होता है, किसके लिए होता है, standards for cosmetics के लिए, schedule S होता है, ध्यान रखना है, option A, right होएगा, next है, question number 23 है, drug of choice for philariases, is options है, पाइपराजीन, डाइथाइल कार्बामाजीन, या अलबेंडाजोल, इवरमेक्टीन, तो option B हो जगा, डाइथाइल कार्बामाजीन, जो है, philariases के लिए drug of choice होता है, question number 24 है, selective serotonin reuptake inhibitor, जो SSI rise होते हैं, selective serotonin reuptake inhibitor में, तो option देखिए, sulpiride, phloxetine, ripoxetine, panfilarol, तो option B हो जगा, phloxetine, question number 25 है, most common side effect of nitroglycerine, is options है, diarrhea, headache, hypertension, sedation, तो ये headache हो जगा, option B आपका right answer हो जगा, question number 26, when the action of one drug is facilitated or increased by the other drug, इस फिनोमेना को क्या खहिंगे, options है, synergism, tolerance, antagonism, tachyphylaxis तो ये होता है, synergism, option A right हो जगा, question number 27 है, energy is required for the transport of drug by, options है, facilitated diffusion, active transport, pinocytosis या passive diffusion, तो active transport, option B right हो जगा, question number 28 है, cell mediated type of allergic reaction, is options है, type 1, type 3, type 2, या type 4, तो ये कौन सा type की होती है, type 4 होती है, option D right हो जगा, question number 29 है, drug of choice in trigeminal neuralgia, options है, कर्बमाज़िपीन, sodium valproate, phenytoin, या ethosaximide, तो ये option A हो जगा, कर्बमाज़िपीन हो जगा, question number 30 है, all the following drug are anti-emitic, except options है, metoclopramide, domperidone, promethazine या apomorphine, तो इन में से apomorphine को छोड़के, सारी anti-emitic है, option D right हो जगा, question number 31 है, which among the following is an anti-malarial drug, having a metabolite with triazine moiety, options देखे, quinine, proguenil, pyrimethamine, primaquin, तो option B हो जगा, proguenil, question number 32 है, which one among the following is an anti-tubercular drug with hydrazine moiety, options है, ethionamide, isoniazid, pyrazineamide, thiacidazone, तो option B हो जगा, isoniazid, question number 33 है, kodin differ from morphine structurally, in options देखे, methylation of phenolic hydroxyl group, methylation of alcoholic group, methylation of nitrogen group, या oxidation of phenolic hydroxyl group, तो इसमें methylation होता है, वो भी किसका होता है, phenolic hydroxyl group का, तो यह जो morphine होता है, उसका जो hydroxyl group होता है, C3 carbon पे, जो phenolic hydroxyl group होता है, उसका methylation करके kodin बनता है, option A right हो जगा, question number 34, for a tropane, system is fusion of options, options है, pyrolidine and pipridine, pyrolidine and pyrimidine, pyrolidine and pyrimidine, pyrolidine and pyrimidine, तो option A हो जगा, pyrolidine and pipridine, तो यह जो medicinal chemistry के उपर भी मैंने वीडियो अप्लोड किये हुए है, ठीक है, आप वो देख लिएना, अच्छे से explanation के साथ, वीडियोज हैं वो, next है, question number 35, local narcissistic exert their action by blocking of the following type of ion channels, options are, ligand-gated sodium channels, voltage-gated sodium channels, ligand-gated calcium channels, voltage-gated calcium channels, तो यह हो जगा, voltage-gated sodium channel, option B right हो जगा, question 36, pregnancy test kit, है, designed to detect which substance, options है, neutronizing hormone, progesterone, human coronary gonadotrophin या estrogen, तो pregnancy test kit में जो HCG होता है, human coronary gonadotrophin जो है, इसको detect करते हैं, ठीक है, option C, जो है, हमारा right हो जगा, question 37 है, schedule in drug and cosmetic act that deals with the standard for disinfectant fluid is, तो options देखिए, schedule OF, B या M, तो O आजाएगा, option A right हो जगा, question 38 है, schedule in drug and cosmetic act that deals with the requirement and guidelines of clinical trials, important manufacture of new drug is, options देखिए, schedule O, schedule M, schedule F, या schedule Y, ठीक है, तो यह जो है, jurisprudence का भी, मैंने एक वीडियो बनाया हुए, आप वीडियो देख लेना हो, उसमें बहुत सारी important questions include किये हुए है, आच्छे से explain भी किया हुए है उनको, तो यह option D हो जगा, schedule Y, next wave, length, source, NMR, spectrometer, इस options है, genometer, radio frequency oscillator, high voltage generator, कलिस्ट्रोन oscillator, तो option B हो जगा, radio frequency oscillator, जो होता है, इसमें source होता है, next है, और यह जो question है, बहुत repeated active form, vitamin D के active form, बहुत बाहर एक्जाम में पूछते हैं, options है, कोल, calciferol, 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 calcitriol, तो option D हो जगा, calcitriol होता है, ध्यान रखना है, इसके active form होता है, vitamin D की, question number 41 है, होमा, tropin is a, options देखे, tropin ester of immunosity acid, tropin ester of mendelic acid, tropin methyl bromide ester of mendelic acid, tropin ester of aminopharmic acid, तो option B हो जगा, tropin ester of mendelic acid, question number 46, sorry, 42 है, creatinine clearance is used as a measurement of, options देखे, positive, passive renal absorption, glomerular filtration rate, drug metabolism rate, या renal excretion rate, तो option B हो जगा, glomerular filtration rate हो जगा, next देखे, question number 43 है, drug of choice in prolonged febrile conventions, these options are carbamazepine, diazepam, phenytoin, या paracetamol, तो इसमें कुन सी हो जगेगी, diazepam हो जगेगी, option B, right हो जगा, question number 44, mercury lamp is used as radiation source in which technique, options देखे, colorimetry, fluorimetry, UV visible spectroscopy, या infrared IR spectroscopy, तो option D, हमारा IR right answer हो जगा, question number 45 है, what is news all, ये question भी बहुत बाहर repeat होता है, options hexachlorobutadine, hexachloropantadine, mineral oil या hexachlorobutadine, तो ये option C, हो जगा, mineral oil होता है, news all, next है, inert gas used in ionization stage of mass spectrometry is, तो इसमें inert gas कुन सी use करते हैं, options है, helium, argon, xenon, या methane, तो ये option D, methane use करते हैं, question number 47 है, ID, number of fat is determining to know, options are free fatty acid, average molecular size, relative unsaturation, या auto unsaturation के लिए होते हैं, double bond जो होता है, उसके लिए होता है, option C, right हो जगा, unsaturation, question number 48 है, in more method of precipitation, titration, which indicator is used, options are fluorescein, potassium chromate, ferricion या NACL solution, तो option B हो जगा, potassium chromate, question number 49 है, silica gel, H has, options देखे, starch as binder, gelatin as binder, gypsum binder होता है, या no binder, silica gel H में कोई binder नहीं होता, option D, हो जगा, no binder, next है, how many isomers are present in structure of glucose, options 12, 16, 10 या 4, तो कितने होते हैं, 16 होते हैं, तो glucose का structure, उसमें कितने isomer है, 16 है, option B, right हो जगा, अब एक question है, इसका answer आप लोग कमेंट बुक्स में देंगे, question है, reaction between an acid and alcohol produce an acid and option देखे, water, carbon dioxide, methane, oxygen, तो इसका answer जो है, आपको comment box में देना है, तो इस वीडियो में इतना ही, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे like करना, शेयर करना, चैनल के चैनल पे नए हैं, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि इस टाइप के important questions जो होते हैं, फार्मासिस्ट एक्जाम्स के लिए, ड्रग इंस्पेक्टर्स के लिए, जी पैट के लिए, वह हम अपने चैनल पे डिसकस करते हैं, तो अगर आप चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना, ओके थैंक्यू,